नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे widal test के बारे में कि widal test के रिपोर्ट में एस टाइफी ओ और एस टाइफी एच का जो टाइटर होता है one ratio twenty, one ratio forty, one ratio eighty, one ratio sixty लिखा रहा है, तो उसका क्या मतलब होता है और typhoid पॉजिटिव है या नेगेटिव है, रिपोर्ट कैसे समझना है और इन्फेक्शन के कितने दिन बाद जो है widal test करवाना। widal test क्या है, तो ये एक प्रकार का ब्लड टेस्ट है जो टाइफाइड की बीमारी का पता लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो टाइफाइड को मेडिकल भाषा में जो है एंटेरिक फीवर भी बोला जाता है। तो टाइफाइड जो है एक bacteria से होने वाली बीमारी यानी कि इन्फेक्शन है जो salmonella नाम के जो है bacteria से होता है। तो ये जो salmonella नाम का जो bacteria है यानी कि जो टाइफाइड का जो इन्फेक्शन होता है वो हमारे आंत में होता है, इंटेस्टाइन में होता है और जो कि हमें गंदे पानी और गंदे खाना खाने से यानी कंटामिनेटेड फूड और वाटर के इंटेक से होता है। तो टाइफाइड के लक्षण की अगर हम बात करें तो जैसे फीवर आना, पेट में दर्द होना, भूख ना लगना, उल्टी जैसा महसूस होना, उल्टी होना या कब्ज, लूज मोशन, स्किन पे जो है रैशेस होना, रेड स्पॉट सा होना, तो ये सब जो है इनके कुछ लक्षण हैं। तो डब्ल्यू एच ओ और कुछ रिसर्च के अनुसार widal test जो है रिलायबल टेस्ट जो है नहीं है, यानी कि टाइफाइड की जांच के लिए सिंगल widal test जो है एक्यूरेट टेस्ट नहीं माना जाता है, यानी कि सिंगल widal test से जो है कंफर्म नहीं कर सकते कि टाइफाइड है या नहीं है। कई लोगों को जो है टाइफाइड ना होते हुए भी ये पॉजिटिव रिपोर्ट दे देता है और कुछ लोगों में जो है टाइफाइड होने के बाद भी जो है ये नेगेटिव रिपोर्ट दे देता है, क्योंकि इस टेस्ट का जो सेंसिटिविटी होता है वो सिर्फ साठ से अस्सी प्रतिशत होता है और जो स्पेसिफिसिटी होता है वो आठ अस्सी से नब्बे प्रतिशत होता है, यानी कि जो है बीस से चालीस परसेंट लोगों में जो टाइफाइड जो है ना होते हुए भी जो है typhoid positive report दे देता है गलत तरीके से, और दस से बीस परसेंट लोगों में जो है टाइफाइड होने के बाद भी जो है ये नेगेटिव रिपोर्ट दे देता है, यानी कि जो है कुछ लोगों में जो है रिपोर्ट फॉल्स पॉजिटिव दे देता है और कुछ में फॉल्स नेगेटिव दे देता है। तो इसलिए इस टेस्ट को जो है एक्यूरेट टेस्ट नहीं माना गया। तो इसलिए जो यह टेस्ट है सिर्फ स्क्रीनिंग के लिए यूज होता है, कंफर्मेशन के लिए नहीं। तो अगर किसी व्यक्ति को जो है widal test में नेगेटिव या पॉजिटिव आता है और उसको जो है टाइफाइड से रिलेटेड सिम्टम्स होता है तो फिर जो है डॉक्टर जो है कन्फर्म करने के लिए जो है टाइफी डॉट टेस्ट या widal test करवाते हैं। तो salmonella bacteria जिसके कारण टाइफाइड होता है वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है salmonella typhi और दूसरा होता है salmonella पैराटाइफी। तो salmonella typhi को जो एस टाइफी भी बोला जाता है और salmonella पैराटाइफी को शॉर्ट में एस पैराटाइफी भी बोला जाता है। और तो ये जो salmonella typhi होता है ये दो प्रकार के एंटीजन रिलीज करता है, एक ओ और दूसरा एच। तो एस टाइफी ओ जो होता है वो प्राइमरी एंटीजन होता है जो इन्फेक्शन के शुरुआती स्टेज में रिलीज होता है और कुछ हफ्तों तक ये रहता है। एस टाइफी एच एंटीजन होता है, ये इसको सेकेंडरी एंटीजन बोला जाता है जो इन्फेक्शन के कुछ हफ्तों बाद रिलीज होता है और जो है काफ़ी दिनों तक ये हमारे बॉडी में रहता है, यानी इन्फेक्शन ठीक होने के बाद भी जो है अगर आप टेस्ट करवाएंगे तो एस टाइफी जो है एच एंटीजन आपको मिलेगा। तो इन दोनों ही एंटीजन के अगेंस्ट जो है बॉडी में जो है दो प्रकार के एंटीबॉडी भी बनता है, एस टाइफी एंटीबॉडी एच और एस टाइफी एंटीबॉडी ओ जो सीरम में मौजूद होता है। तो इसलिए जो है अगर widal test आप शुरुआती स्टेज में करवाते हैं तो टाइफाइड होते हुए भी जो है नेगेटिव रिपोर्ट आ सकता है, क्योंकि एंटीजन जो होता है टाइफाइड का जो एंटीजन होता है वो इन्फेक्शन के हफ्ते दस दिन बाद जो है रिलीज होना स्टार्ट करता है। टाइफाइड की जांच के लिए जो प्राय तीन प्रकार के टेस्ट जो है करवाया जाता है। एक होता है widal test जो इन्फेक्शन के सात से दस दिन बाद करवाया जाता है। दूसरा होता है टाइफाइड टेस्ट जो इन्फेक्शन के दो से तीन दिन बाद करवाने पे पॉजिटिव या नेगेटिव दे देता है। और तीसरा जो सबसे अच्छा टेस्ट माना जाता है वो ब्लड कल्चर माना जाता है, जो गोल्ड स्टैंडर्ड टेस्ट होता है टाइफाइड की जांच के लिए। ये भी जो है दो से तीन दिन बाद जो है पॉजिटिव या नेगेटिव रिपोर्ट दे देता है। तो जो widal test होता है वो हफ्ते दस दिन बाद ही जो है पॉजिटिव रिपोर्ट दे सकता है अगर किसी को इन्फेक्शन हुआ है तो। लेकिन टाइफाइड और ब्लड टेस्ट जो होता है वो इन्फेक्शन होने के दो से तीन दिन बाद भी करवाने पर जो है पॉजिटिव रिपोर्ट दे सकता है। अगर widal test की हम प्राइस की बात करें तो इसका जो प्राइस होता है वो एक सौ पचास से तीन सौ रुपये तक होता है, क्योंकि इसके अंदर दो मेथड से होता है, एक स्लाइड मेथड से और ट्यूब मेथड से। तो स्लाइड मेथड जो होता है वो एक सौ पचास से दो सौ रुपये तक हो सकता है और ट्यूब मेथड जो है वो ढाई सौ से तीन सौ रुपये तक होता है। और टाइफाइड टेस्ट में भी दो प्रकार के टेस्ट होते हैं, यानी कि आईजीएम और आईजीजी एंटीबॉडी। तो दोनों का सेम ही रेट होता है, आईजीजी का और आईजीएम का। तो अगर दोनों एक साथ करवाते हैं तो करीब छः सौ रुपये तक होता है और अलग अलग करवाते हैं तो तीन सौ से चार सौ रुपये तक एक टेस्ट का, यानी कि आईजीएम का चार सौ, तीन सौ से चार सौ और आईजीजी का तीन सौ से चार सौ होता है। ब्लड कल्चर का जो प्राइस होता है वो सात सौ से नौ सौ होता है और इस टाइफाइड के किसी भी टेस्ट के लिए खाली पेट सैंपल देने की जरूरत नहीं पड़ती, आप दिन में कभी भी यह टेस्ट करवा सकते हैं, कोई सा भी टेस्ट।
widal test के लिए जो है सीरम सेपरेटिंग ट्यूब में ब्लड सैंपल कलेक्ट करते हैं और विडाल स्लाइड मेथड से जो टेस्ट का होता है उसका जो रिपोर्ट है सेम डे मिल जाता है और जो ट्यूब मेथड होता है उसका जो रिपोर्ट है वो नेक्स्ट डे मिलता है।
अब widal test का जो रिपोर्ट है या तो इस फॉर्मेट में होता है या तो इस फॉर्मेट में होता है। तो इस फॉर्मेट को हम देखते हैं तो इसमें जो है रेशियो लिखा रहता है कि one ratio twenty, one ratio forty, one ratio eighty, one ratio one sixty, one ratio three twenty, तो इस तरह का रेशियो लिखा रहता है। और उसके नीचे जो है S typhi O, S typhi H और S paratyphi A H, S paratyphi B H लिखा रहता है। और फिर उसका जो है कहाँ तक पॉजिटिव आया उसका रेशियो लिखा रहता है कि कितना रेशियो तक पॉजिटिव आया। तो इस केस में आप देखेंगे कि एस टाइफी ओ जो है वन रेशियो ट्वेंटी भी पॉजिटिव है, वन रेशियो फोर्टी भी पॉजिटिव है, वन रेशियो एट्टी पॉजिटिव, यानी कि जो एस टाइफी ओ जो है वन रेशियो एट्टी तक है पॉजिटिव है। तो इसी को जो है कुछ लैब वाले जो है शॉर्ट में इस तरह से लिखते हैं कि एस टाइफी ओ लिख के और कहाँ तक पॉजिटिव है, यानी कि वन रेशियो एट्टी तक पॉजिटिव है तो वन रेशियो एट्टी लिख दिया। अब इसमें देखेंगे कि एस टाइफी एच जो है कहाँ तक पॉजिटिव है, वन रेशियो चालीस तक पॉजिटिव है। तो इसी को शॉर्ट में जो है कुछ लैब इस तरह से रिपोर्ट तैयार करते हैं, एस एस टाइफी एच जो है वन रेशियो चालीस तक पॉजिटिव है और एस पैराटाइफी ए एच जो है वन रेशियो ट्वेंटी तक और एस पैराटाइफी बी एच भी जो है वन रेशियो ट्वेंटी तक। तो इसी को जो है वन रेशियो इस ट्वेंटी तक इस तरह से लिखते हैं। फिर फाइनल रिजल्ट नीचे लिख देते हैं कि टाइफाइड पॉजिटिव है या नेगेटिव है। अब हम widal test का रिपोर्ट कैसे समझें ये हम जानते हैं। तो यदि आपके रिपोर्ट में
जो टाइटर होता है यानी कि एस टाइफी ओ और एस टाइफी एच का जो टाइटर है वो लेस देन वन रेशियो 160 से कम हो, यानी कि अगर वन रेशियो ट्वेंटी हो, वन रेशियो फोर्टी हो, वन रेशियो अगर एट्टी है तो आपका जो टाइफाइड है वो नेगेटिव माना जाएगा, यानी आपका widal test जो है नेगेटिव माना जाएगा, आपको टाइफाइड जो है नहीं माना जाएगा। तो टाइफाइड पॉजिटिव तभी माना जाता है जब widal test में जो रेशियो होता है ओ और एच का जब वन रेशियो एक सौ साठ या उससे ज़्यादा हो, तब जाके जो है widal test में जो है पॉजिटिव माना जाएगा। यानी कि अगर वन रेशियो एक सौ साठ हो या वन रेशियो तीन सौ बीस हो या उससे ज़्यादा हो तब जाके जो है आपका विडाल पॉजिटिव माना जाएगा या टाइफाइड पॉजिटिव माना जाएगा। अब है कि अगर आपका वन रेशियो ट्वेंटी है, वन रेशियो फोर्टी है या वन रेशियो जो है आपका एट्टी है तो मैंने बताया था कि वो नेगेटिव माना जाएगा। तो यदि आपका widal test नेगेटिव है लेकिन आपको जो है पाँच से सात दिन बाद रिपीट टेस्ट करवाने की ज़रूरत है।
तो दूसरी बार टेस्ट करवाने के यदि टाइटर जो है वो बढ़ता है, बढ़ जाता है दूसरी बार टेस्ट कराने पे, तो टाइफाइड पॉजिटिव माना जाएगा। लेकिन यदि टाइटर जो है आपका आ, सेम रहता है या और कम हो जाता है तो आपका नेगेटिव माना जाएगा। तो यदि आपने पहली बार टेस्ट करवाया था अगर वन रेशियो एट्टी था और दूसरी बार पाँच से सात दिन बाद करवाया और वन रेशियो सिक्स एक सौ साठ आ गया तो आपको टाइफाइड पॉजिटिव माना जाएगा। लेकिन अगर आपने दूसरी बार टेस्ट करवाया तो दूसरी बार भी आपका वन रेशियो एट्टी ही है या उससे कम हो गया, वन रेशियो फोर्टी आ गया, तो आपको टाइफाइड नेगेटिव ही माना जाएगा। अब widal test आपका पॉजिटिव है तो क्या करना चाहिए, यानी कि अगर आपका रेशियो जो है एस टाइफी ओ का या एस टाइफी एच का अगर रेशियो वन रेशियो एक सौ साठ या वन रेशियो तीन सौ बीस या उससे ज़्यादा हो गया तो आपको टाइफाइड जो है पॉजिटिव माना जाएगा। तो उस केस में भी आपको रिपीट टेस्ट करवाने की ज़रूरत है, यानी कि अगर आपको सिम्टम्स है और आपका पॉजिटिव आया तो आपको तीन से पाँच दिन बाद आपको रिपीट टेस्ट करवाएगा, ये देखने के लिए वाकई में आपका जो पॉजिटिव आया वो टाइफाइड के वजह से भी है या नहीं है। तो कई डॉक्टर जो है इसी को जो है पॉजिटिव मान लेते हैं, लेकिन गाइडलाइन के हिसाब से आपको रिपीट टेस्ट करवाने से बेटर रिजल्ट मिलता है। तो इसके लिए जो है ब्लड कल्चर और टाइफाइड टेस्ट जो है कुछ डॉक्टर करवाते हैं कंफर्म के लिए, कुछ डॉक्टर नहीं भी करवाते हैं। लेकिन यदि आपने ट्रीटमेंट लिया हुआ है टाइफाइड का और यदि आप ठीक हो गए तो आपको रिपीट टेस्ट करवाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप रिपीट टेस्ट करवाएंगे भी तो आपको जो है कुछ दिनों बाद जो है आपका जो पॉजिटिव ही आएगा। अगर आप पॉजिटिव आपका आया हुआ है पहले तो आप अगर महीने दिन बाद भी करवाएंगे, बीस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद भी, तो आपका पॉजिटिव ही आएगा ठीक होने के बाद भी। तो इसका मेन रीज़न ये होता है कि एस टाइफी ओ जो है था वो, वो अर्ली स्टेज में जो है रिलीज होता है और करीब पंद्रह करीब पंद्रह बीस दिन तक जो है ये महीना दिन तक जो है आपका ये आपके बॉडी में रहता है। और एस टाइफी एच जो होता है वो लेट स्टेज में निकलते रिलीज होता है और जो है छः महीने साल भर तक भी जो ये आपके बॉडी में रह सकता है। एस टाइफी ओ पॉजिटिव का मतलब होता है एक्टिव इन्फेक्शन और S typhi H antigen positive का मतलब होता है पास्ट इन्फेक्शन या इम्यूनाइज, यानी कि आपके बॉडी में जो है उस bacteria के अगेंस्ट जो है एंटीबॉडी बनना स्टार्ट हो गया, तो ये होता है। तो एच एंटीजन का मतलब होता है एच एंटीबॉडी जो होता है वो होता है कि आपका बॉडी में एंटीबॉडी बनना स्टार्ट हो गया, यानी कि रिकवरी में फेज को जो है रिकवरी फेज में जो है वो एच एंटीजन पॉजिटिव होता है। तो जितना आपका एच एंटीजन पॉजिटिव होगा तो उतना यानी कि आप रिकवरी के मोड में होते हैं। तो ये था हमारा टाइफाइड के ऊपर। तो आपको मेरा वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।